तो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब ठीक ठाक और बढ़िया ही होंगे। और वीडियो का टाइटल और थंबनेल देखकर आप समझ गए होंगे आज का वीडियो मैं लाया हूं आपके लिए 1 Rupee Saint Dnyaneshwar Coin के बारे में। वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाला है क्योंकि जानेंगे कौन-कौन सी मिंट से इस 1 Rupee Coin को इशू किया गया था। क्वेश्चन रहेगा, क्या आज की डेट में ये 1 Rupee Coin रेयर या फिर स्केयर कैटेगरी में आता है? अगर आता है तो कौन-कौन सा मिंट का कॉइन रेयर या फिर स्केयर कैटेगरी में आता है, और अगर नहीं आता है, ये 1 Rupee Coin अगर आज की डेट में रेयर या फिर स्केयर कैटेगरी में अगर नहीं आता है तो फ्यूचर में कौन सा मिंट का कॉइन रेयर या फिर स्केयर कैटेगरी में आ सकता है। बस यही नहीं दोस्तों, आज के वीडियो में जानेंगे Saint Dnyaneshwar Coin का प्रूफ और यूएनसी सेट कौन-कौन सी मिंट से इशू किया गया था, कौन-कौन सी डिनोमिनेशन में इशू किया गया था और आज की डेट में Saint Dnyaneshwar Coin का प्रूफ और यूएनसी सेट का कीमत, मार्केट वैल्यू कितना चल रहा है। तो वीडियो को एंड तक देखिए, स्किप बिल्कुल मत कीजिए। मैं हूं दीप और आप देख रहे हैं आपका अपना पसंदीदा न्यूमिस्मेटिक चैनल numispage. तो दोस्तों, Saint Dnyaneshwar के थीम पे इस 1 Rupee Coin को पहली बार जनरल सर्कुलेशन में इशू किया गया था ईयर 1999 में। मेटल स्टेनलेस स्टील, वेट 4.85 ग्राम और डायमीटर 25 mm। और इस 1 Rupee Coin का एजेस जो है वो है प्लेन एज। रिवर्स साइड में एकदम सेंटर में है Saint Dnyaneshwar के पोर्ट्रेट, हिंदी और इंग्लिश में लिखा गया है Saint Dnyaneshwar. और दोस्तों, इस कॉइन में, इस 1 Rupee Coin में दो और ख़ास बात है। पहला है, मैं थोड़ा जूम कर लेता हूँ फिर, तो दोस्तों सबसे पहला है, आप देख सकते हैं इस 1 Rupee Coin में रिवर्स साइड में, रिवर्स साइड में आपको देखने को मिलेगा तीन डेट। पहला है ये 1274, दूसरा है 1296 और तीसरा है 1999, जो है इस कॉइन का मिंट ईयर 1999। और दूसरा खास बात जो है वो है ए डी। मेरे ख्याल से रि-, रि-, रिपब्लिक इंडिया के ये एक ऐसा कॉइन है या फिर एक ऐसा लौता कॉइन है जिसमें ए डी शब्द का यूज़ किया गया है। अगर आपके जानकारी में रिपब्लिक इंडिया के किसी और कॉइन में ऐसा ए डी लिखा हुआ है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना।
ओवर साइड नॉर्मल कॉइन जैसा ही है, अशोका लायन कैपिटल, सत्यमेव जयते वन, हिंदी और इंग्लिश में भारत, इंडिया, रुपया और रूपी। और दोस्तों इस 1 Rupee Coin को जनरल सर्कुलेशन में इशू किया गया था तीन अलग अलग मिंट से, बॉम्बे, कलकत्ता और नोएडा। और आज की डेट में ये तीनों मिंट का कॉइन, बॉम्बे, कलकत्ता और नोएडा, तीनों मिंट का कॉइन कॉमन कैटेगरी में आता है। प्राइस की अगर बात करें तो ये तीनों मिंट का कॉइन का प्राइस लगभग सेम है, extra fine to UNC condition में टेन रुपीज़ से ट्वेंटी रुपीज़। लेकिन अगर बात करें कि कौन सा मिंट का कॉइन फ्यूचर में स्केयर कैटेगरी में आ सकता है तो वो मिंट है नोएडा, क्योंकि दोस्तों नोएडा मिंट का कॉइन बाकी दोनों मिंट से, बॉम्बे और कलकत्ता, ये दोनों मिंट से नोएडा मिंट का कॉइन काफ़ी कम मात्रा में मिंट किया गया था। तो दोस्तों मैं सजेस्ट करूंगा 1 Rupee Saint Dnyaneshwar coin Noida mint का कलेक्शन कीजिए और हो सके तो यूएनसी कंडीशन में कलेक्शन करने की कोशिश कीजिए। आइए आप जानते हैं Saint Dnyaneshwar के थीम पे ईयर 1999 में प्रूफ और यूएनसी सेट कौन सी मिंट से इशू किया गया था, कितने में इशू किया गया था और आज की डेट में प्रूफ और यूएनसी सेट का मार्केट वैल्यू क्या है। तो दोस्तों Saint Dnyaneshwar के थीम पे प्रूफ और यूएनसी सेट इशू किया गया था कलकत्ता मिंट से और उस समय ईयर 1999 में कलकत्ता मिंट से इशू हुआ प्रूफ सेट का इशू प्राइस था 770 रुपीज़ और यूएनसी सेट का इशू प्राइस था 415 रुपीज़। और प्रूफ और यूएनसी सेट में था दो कॉइन, हंड्रेड रुपीज़ और 1 Rupee. हंड्रेड रुपीज़ का मेटल है सिल्वर और 1 Rupee का मेटल है स्टेनलेस स्टील। और दोस्तों अगर आपने यहाँ तक वीडियो को देखा है तो आप जानिए 770 रुपीज़ में इशू हुआ प्रूफ सेट का आज का मार्केट वैल्यू है 25,000 रुपीज़ और 415 रुपीज़ में इशू हुआ यूएनसी सेट का प्राइस है आज की डेट में 16,000 रुपीज़। तो दोस्तों सोचिए उस समय जिसने प्रूफ और यूएनसी सेट लिया था और अपने पास रखा था और आज उस यूएनसी सेट और प्रूफ सेट का वैल्यू उन्हें कितना मिल रहा है। और दोस्तों और दो बातें मैं आपसे कहना चाहता हूँ। पहला है 2021 ख़त्म हो गया है, 2022 शुरू होने वाला है और अगर आपने अभी तक कॉइन कलेक्शन स्टार्ट नहीं किए हैं तो कॉइन कलेक्शन ज़रूर शुरू कीजिए। और दूसरा बात है, numispage चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि coins और नोट से रिलेटेड ऐसा ही वीडियो, ऐसा ही कंटेंट मैं 2022 में भी आपके लिए अपलोड करता रहूँगा। तो दोस्तों आप सबको नए साल का शुभकामनाएं। स्वस्थ रहिए, हेल्दी रहिए, अपने परिवार के साथ खुशी-खुशी नए साल में समय बिताइए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।